Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने indian economy के लास्ट चैप्टर को कवर करेंगे, जिसमें हम पाकिस्तान के इकोनॉमी के बारे में पढ़ेंगे। पाकिस्तान की इकोनॉमी का जैसे ही नाम आता है हमारे चेहरे पर एक स्माइल सी आ जाती है। ऐसा क्यों? क्योंकि काफ़ी सारी दुश्मनी हमारी पाकिस्तान के साथ रही है। सो, उसको पढ़ना भी ज़रूरी है ना, अपने दुश्मन को जानना कि हमारा जो दुश्मन देश रहा है उसमें क्या-क्या चीज़ें रही हैं। सो गाइज, ये हमारा लास्ट चैप्टर है indian economy बुक का, जिसका नाम है comparative development experience of India and its neighbour, जिसमें हम चाइना और पाकिस्तान को कंपेयर कर रहे हैं India के साथ। सो, आज पाकिस्तान के बारे में क्या पढ़ने को मिलने वाला है? सो गाइस देखो, सबसे पहले पाकिस्तान जिसे इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान कहते हैं, आज़ादी कब मिली थी? तो India को अगर 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में मिली थी तो यहाँ पर 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में मिली थी। उसके बाद पाकिस्तान जो है गाइस उसने अपनी डेवलपमेंट का प्रोसेस स्टार्ट किया। पाकिस्तान ने जो अपनी, अ, कह सकते हो फर्स्ट 5 ईयर प्लान स्टार्ट किए थे वो 1956 में करे थे, यानी कि India ने 51 में करे थे, पाकिस्तान ने 1956 में करे थे। पाकिस्तान वर्ल्ड की 6 नंबर पर मोस्ट पॉपुलर कंट्री में आती है, जिसमें 188 मिलियन पीपल 2015 के डेटा के हिसाब से हैं, यानी कि 188 मिलियन लोग पा-, पाकिस्तान की कंट्री में रहते हैं। पाकिस्तान की जो टोटल पॉपुलेशन का 1/3 पार्ट, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है गाइस, वो पॉवर्टी लाइन के नीचे है अभी भी, ठीक है। और, अ, वर्ल्ड में guys second largest Muslim population Pakistan में है और, अ, सबसे ज़्यादा कहाँ है आपके इंडोनेशिया में है, उसके बाद पाकिस्तान में है। पाकिस्तान में जो इकॉनमी है वो एक मिक्स्ड इकॉनमी है, जैसे India में है, जहाँ पे, अ, लोगों की यानी कि प्राइवेट एंड पब्लिक सेक्टर दोनों मान जाते हैं, यानी कि गवर्नमेंट की भी चलती है तो प्राइवेट सेक्टर भी, अ, चलाते हैं अपने इंडस्ट्रीज एंड ऑल। ऐसा नहीं है सिर्फ गवर्नमेंट ओन्ड है, ऐसा नहीं है। तो मिक्स्ड इकॉनमी वही होती है जहाँ पे प्राइवेट एंड पब्लिक दोनों सेक्टर होते हैं। सो, पाकिस्तान में भी मिक्स्ड इकॉनमी है, बट आपको पाकिस्तान का पता ही है कि पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा चलती है वो वहाँ की मिलिट्री की चलती है, ठीक है। इसके बाद है गाइस ग्रीन रेवोल्यूशन। देखो India ने भी ग्रीन रेवोल्यूशन स्टार्ट किया था और, अ, India ने भी काफ़ी सारे ग्रीन रेवोल्यूशन में बेनिफिट्स उठाए एग्रीकल्चर में। सेम वे में पाकिस्तान ने भी ग्रीन रेवोल्यूशन स्टार्ट किया और उसको भी काफ़ी फायदा हुआ एग्रीकल्चर प्रोडक्शन में। इसके अलावा बात करें तो importance to role of public sector in early 1970, यानी कि 1970 के स्टार्टिंग तक पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जोर दिया गया था कैपिटल गुड इंडस्ट्रीज पर, जहां पर पब्लिक सेक्टर का मेन इंपॉर्टेंट रोल था, वहां पर कैपिटल गुड्स गाइस बनाए जाते थे लाइक मशीन्स एंड ऑल, जिससे फर्दर प्रोडक्शन की जा सकती है। लेकिन अगर हम बात करें लेट 1970s की, तो उस समय पर फिर प्राइवेट सेक्टर को मो-, अ, ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई, यानी कि importance to role of a private sector in late 1970।
तो प्राइवेट सेक्टर को कहा गया कि आप लोग भी प्रोडक्शन करो, आप लोग भी अपनी इंडस्ट्री सेटअप करो, और उन्हें काफ़ी सारे अदर बेनिफिट्स भी जैसे India में दिए गए थे वो देने स्टार्ट करे गए, जैसे कि सब्सिडीज एंड ऑल, वो सारे बेनिफिट्स। उसके बाद गाइस अगर हम बात करें financial support during the late 1970, तो काफ़ी सारे देशों से पाकिस्तान को फाइनेंशियली हेल्प मिली थी उनके डेवलपमेंट में। तो आपको पता है कि पाकिस्तान थोड़ा गरीब देशों में आता है, तो उसको अदर देशों से हेल्प मिली थी, फाइनेंशियली सपोर्ट मिला था। तो लेकिन इस बात से खुश मत हो जाना, India ने भी बहुत सारा लोन ले रखा है। इसके बाद गाइस अगर हम बात करें रिफॉर्म 1988 की, तो 1988 में जो रिफॉर्म स्टार्ट हुआ, जैसे India में 1991 में हुआ था, पाकिस्तान में 1988 में स्टार्ट कर दिया था। तो जहां पर मेनली प्रोग्रेस पर, प्राइवेटाइजेशन पर जोर दिया गया था और उनमें काफ़ी सारे इंसेंटिव्स एंड ऑल लिए गए थे, मतलब दिए गए थे प्राइवेट ओन्ड जो सेक्टर्स हैं। इसके अलावा गाइज इन्होंने जो प्रोग्रेस करी है वो कंपैरेटिवली अगर हम लोग देखें अदर देश से काफ़ी कम रही है, बट क्योंकि पाकिस्तान जो है उसकी भी शुरुआत वही आज़ादी से हुई है, तो उसके हिसाब से अगर हम देखें तो ठीक है, हम जज नहीं करना चाहते यहाँ पे इसे, लेकिन ये ये काफ़ी सारे पॉइंट्स गाइस पाकिस्तान के बारे में थे जो आई होप आप लोगों को समझ आए होंगे। और इसमें याद करने वाले ये कुछ ही पॉइंट्स है गाइस कि पाकिस्तान में कौन सी इकॉनमी है, कितनी पॉपुलेशन उसकी पॉवर्टी लाइन से नीचे है, इसके साथ साथ सिक्स पॉपुलस कंट्री है वर्ल्ड की, कितनी पॉपुलेशन से है, तो ये हमें पाकिस्तान के बारे में पता होनी चाहिए। तो आई होप गाइस आपको ये चीज़ें समझ आई होंगी। अगर फिर भी कोई डाउट है तो इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey, पूछ सकते हो। Thank you.